Everyone, welcome to today's video. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज के लेक्चर में हम जानेंगे जॉइंट सेशन के बारे में, जिसको हम जॉइंट सिटिंग के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो जॉइंट सेशन या फिर जॉइंट सिटिंग क्या है? जॉइंट सेशन एक यूनिक मैकेनिज्म है to break a deadlock between the two house Lok Sabha and Rajya Sabha over the passes of bill. अब इसका मतलब क्या है? किसी भी एक्ट को, सॉरी, किसी भी बिल को एक्ट बनने से पहले उसको हमें लोकसभा से पास करना होता है, राज्यसभा से पास करना होता है और जो हमारे president होते हैं उनके साइन की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या किसी भी हाउस से पहले पास हो सकता है, उसके बाद president के साइन चाहिए होते हैं। अब यहाँ पे आप मान लीजिएगा कि यहाँ पे लोकसभा ने किसी भी बिल को पास कर दिया है, बट क्या हो रहा है कि राज्यसभा जो है उस बिल को पास नहीं कर रही है। लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा जो है उस बिल को पास नहीं कर रही है। तो इस केस में क्या होगा, लोकसभा और राज्यसभा के बीच में क्या होगा कि भाई बिल को पास करो, है ना, पर राज्यसभा कहेगी बिल को हम पास नहीं करेंगे। तो उन दोनों के बीच में कुछ झगड़े जैसी चीज़ें उत्पन्न होना शुरू हो जाएँगी। तो उस केस में क्या होगा कि president साहब जो होंगे, क्या होंगे, जो president साहब होंगे वो एक जॉइंट सेशन बुलाएँगे, जॉइंट सिटिंग बैठाएँगे, जिससे मैं लोकसभा और राज्यसभा दोनों क्या होंगे, शामिल होंगे। तो ये क्या हुआ, एक सेशन था लोकसभा का, एक था राज्यसभा का, पर अगर दोनों को मिला के अगर कोई सेशन बनना है तो उसको हम कहेंगे जॉइंट सिटिंग या जॉइंट सेशन। तो ये क्या हुआ, एक यूनिक मैकेनिज्म होता है। उसके बाद जो भी प्रॉब्लम लोकसभा और राज्यसभा के बीच में बिल को लेकर होंगी वो सारी प्रॉब्लम जो है वो president के द्वारा सॉल्व की जाएँगी। ठीक है, तो क्या करते हैं, एक यूनिक मैकेनिज्म है टू ब्रेक, ये ब्रेक करता है, किसको ब्रेक करता है, deadlock, deadlock between the two house, Lok Sabha और राज्यसभा के बीच में जो भी डेडलॉक हो जाता है उसको ब्रेक करता है over the passage of bill. ठीक है, तो जब किसी बिल को पास करवाना होता है, ठीक है, तो ये जो सेशन होता है वो लोकसभा और राज्यसभा का एक साथ होता है। इस सेशन को किसके द्वारा बुलाया जाता है, president के द्वारा बुलाया जाता है। कौन से आर्टिकल में, 108 आर्टिकल में है। कहाँ से इसका प्रोविज़न लिया गया है, तो ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। तो ये सारी चीज़ें अब हम बात करेंगे। ठीक है, समझ समझ में आ गया होगा जॉइंट सेशन के बारे में। कौन से आर्टिकल में है जॉइंट सेशन, तो ये दिया गया है आर्टिकल 108 में। वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट बात करते हैं किसके द्वारा जो है जॉइंट सेशन बुलाई जाती है, तो ये president के द्वारा जॉइंट सेशन को बुलाया जाता है। क्या हो जाएगा, president है यहाँ पे जो जॉइंट सेशन को बुलाते हैं। कौन से संविधान से लिया गया है जॉइंट सेशन का कॉन्सेप्ट, तो ये ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है, ये ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। ठीक है, चलिए अब हम आगे बात करते हैं।
Preside by speaker of Lok Sabha. अगर हम बात करें जॉइंट सेशन बुलाते कौन है तो president बुलाते हैं, पर उस जॉइंट सेशन की जो है वो अध्यक्षता कौन करते हैं? अध्यक्ष भी तो कोई होगा, अध्यक्षता भी कोई करेगा, तो वो speaker of Lok Sabha, Lok Sabha speaker के द्वारा की जाती है। अब बात करते हैं कि जॉइंट सेशन को कब कब बुलाया जाता है। तो पहला आता है न्यू ईयर पर, जब भी नया साल आता है तब जॉइंट सेशन को बुलाया जाता है। और दूसरी बात आती है फॉर्मेशन ऑफ न्यू लोकसभा, जब नई लोकसभा का गठन होता है उस केस में भी जॉइंट सेशन को बुलाया जाता है। या फिर तब बुलाया जाएगा जब किसी बिल में क्या होता है, डेडलॉक हो जाता है, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के बीच में कोई मतभेद हो जाता है, उस केस में उस बिल पर डिसीजन लेने के लिए, उसको एक्ट बनाने के लिए जो है वो president के द्वारा जॉइंट सेशन जो है वो बुलाई जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं कि जॉइंट सेशन जो है कब कब बुलाया गया है। तो अब हम बात करते हैं the bill that have been passed at joint session में कौन कौन से बिल को पास किया गया है। तो अभी तक जो है वो तीन बिल को पास किया गया है। फर्स्ट आता है डॉरी प्रोविज़न बिल, ठीक है। तो डॉवरी का मतलब होता है यहाँ पर दहेज प्रथा निषेध बिल। क्या हो जाएगा? दहेज प्रथा निषेध बिल 1950। तो इसके लिए जो है वो जॉइंट सेशन को बुलाया गया था। नेक्स्ट आता है बैंकिंग सर्विस कमीशन बिल। तो ये जो बिल है इसके लिए 1977 में जो है वो जॉइंट सेशन को लगाया गया था। और अगला आता है प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म बिल। क्या हो जाएगा? प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म बिल, इसको कहा जाता है आतंकवाद निरोध अधिनियम। क्या कहेंगे? आतंकवाद निरोध अधिनियम 2002। तो इसके लिए भी जॉइंट सेशन बुलाई गई थी। और सो स्टूडेंट हमारे यहाँ पे जॉइंट सेशन जो है वो यहाँ पे ख़त्म होता है। हमने सारी चीज़ें उसके बारे में इंपॉर्टेंट पढ़ ली हैं। अब हम बात करते हैं president की पावर के बारे में, जहाँ पे आपने सुना होगा Veto पावर के बारे में। तो हम Veto पावर के बारे में बात करते हैं। तो ये जो पावर होती है ये president की लेजिस्लेटिव पावर कही जाती है। कौन सी? लेजिस्लेटिव पावर कही जाती है। और पिछली वाली वीडियो में हमने पढ़ा था president की जुडिशियल पावर कौन कौन सी होती है। अब हम पढ़ेंगे लेजिस्लेटिव पावर के बारे में। तो लेजिस्लेटिव पावर एक होती है फाइनेंस पावर। क्या हो जाएगा? एक होती है फाइनेंस पावर। फाइनेंस पावर का मतलब क्या होता है कि president के पास पावर होती है कि वो फाइनेंस कमीशन का गठन करें। क्या हो जाएगा? आर्टिकल 280 में दिया गया है फाइनेंस पावर के बारे में, और यहाँ पे बताया गया है कि president can form finance commission. क्या हो जाएगा? President can form the finance commission and make recommendation on tax distribution between state and union government. इसका मतलब होता है कि president जो है फाइनेंस कमीशन का गठन करेंगे, और दूसरी बात कि वो क्या करेंगे, टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे कि स्टेट को कितना टैक्स मिलेगा और गवर्नमेंट जो यूनियन गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके पास कितना टैक्स रहेगा। ठीक है, तो ये किस में दिया गया? आर्टिकल 280 में दिया गया है।
चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन सी पावर आती है, तो ये आती है Veto पावर, जो कि आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो इम्पोर्टेंट इसका आर्टिकल ही बन जाता है कि Veto पावर जो है वो कौन से आर्टिकल में दी गई है, तो आर्टिकल 111 में Veto पावर की बात की गई है। कितने प्रकार की Veto पावर होती है, तो तीन प्रकार की जो है, कितने हो जाएगा, तीन टाइप की Veto पावर होती है। कौन सी होती है, एक होती है एब्सोल्यूट वीटो, एक होती है सस्पेंसिव वीटो और एक होती है पॉकेट वीटो। क्या हो जाएगा यहाँ पे, तीन प्रकार की पावर होती है, एब्सोल्यूट वीटो, सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो। एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो देखिए एब्सोल्यूट वीटो का मतलब क्या होता है यहाँ पे, एब्सोल्यूट वीटो का मतलब होता है the president can use the absolute veto to reject any bill approved by parliament in both the houses. जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, किसी भी बिल को एक्ट बनने के लिए कहाँ से पास होना, लोकसभा से पास होना, राज्यसभा से पास होना और president से पास होना। तो president के पाव क्या है, पावर है, कौन सी पावर है, एब्सोल्यूट वीटो की पावर है, जिससे वो किसी भी बिल को रिजेक्ट कर सकते हैं। समझ में आया? जो लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा जो बिल पास किया गया है, जो parliament के द्वारा जो बिल पास किया गया उसको क्या कर सकते हैं, एब्सोल्यूट Veto पावर का यूज़ करके वे इस बिल को क्या कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं। तो ये होता है एब्सोल्यूट Veto पावर का मीनिंग। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं सस्पेंसिव वीटो। तो सस्पेंसिव वीटो का मतलब क्या होता है, return for reconsideration of parliament, but if it's again again passed by parliament then president will have to say yes. इसका मतलब क्या हुआ कि सस्पेंसिव वीटो का मतलब होता है कि देखिए लोकसभा और राज्यसभा या फिर हम कहें parliament के द्वारा कोई भी बिल बनाया गया है, उसको president के पास साइन के लिए भेजा गया है, तो उस केस में president साहब जो हैं वो सस्पेंसिव वीटो का यूज़ करके उस बिल को रिकंसिडरेशन, रिकंसिडरेशन का मतलब होता है पुनर्विचार, कि भाई आप इसको ले जाइए एक बार इस बिल पर पुनर्विचार कर लीजिएगा कि कहीं जो आप दे रहे हैं बिल साइन करने के लिए उसमें कुछ मिस्टेक तो नहीं है, ठीक है। तो पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं किसके पास, parliament के पास। तो ये पावर कौन सी आती है, सस्पेंसिव वीटो आती है। बट दोबारा रिकंसिडरेशन के लिए गया parliament के बाद, उसके बाद फिर से बिल अगर president साहब के पास आता है तो वो क्या कहेंगे, या तो उस बिल के लिए यस कहेंगे और या तो उस बिल के लिए नो कहेंगे। समझ में आया? या तो वो उस बिल के लिए यस कहेंगे, उसको अप्रूव कर देंगे कि हाँ ठीक है, या फिर उसको अप्रूव करने से मना कर देंगे, पर ये नहीं कह सकते, दोबारा रिकंसिडरेशन के लिए नहीं कह सकते, उस बिल को जो है वो लटका नहीं सकते बीच में, या तो यस करें या तो नो करें, ठीक है। तो ये मतलब होता है हमारा सस्पेंसिव Veto पावर का। नेक्स्ट आती है पॉकेट वीटो, जिसको हम जेबी वीटो के नाम से भी जानते हैं। The bill is kept pending by president for an infinite period. तो इस केस का, इस पॉकेट वीटो का यूज़ करके president जो है वो किसी भी बिल को अपनी पॉकेट में रख लेते हैं, मतलब पॉकेट में रख के भूल गए कि अब इस पे हमें कोई भी साइन करना है या नहीं करना है। इनफाइनाइट टाइम के लिए ऐसा भी होता है कि वो उनका टाइम पीरियड पूरा president साहब का निकल गया और उसने, उन्होंने उस बिल पर जो है वो साइन नहीं किए। तो ये पावर किसके अंडर आती है? पॉकेट वीटो के अंदर आती है। कुछ पॉइंट जो आपको ध्यान में रखने हैं, जैसे कि मनी बिल और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल को president पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकते। जैसा अभी हमने पढ़ा सस्पेंसिव वीटो में, किसमें पढ़ा? सस्पेंसिव वीटो में पढ़ा कि जो president साहब हैं वो पुनर्विचार के लिए, रिकंसिडरेशन के लिए बिल को लौटा सकते हैं। बट कौन से केस में? मनी बिल, अगर यहाँ पे बात आती है मनी बिल की और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल की बात आती है तो उस केस में president साहब को जो है वो क्या करना है, उस पर साइन करना ही करना पड़ेगा, उसको वो पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकते। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि कौन-कौन से बिल होते हैं जिसके लिए president जो है वो उसको बिल को लौटा नहीं सकते। अगर हम बात करते हैं पॉकेट वीटो के बारे में, तो पॉकेट वीटो का पहली बार इस्तेमाल जो किया गया था president jail Singh के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? 1986 में। जब 1986 में किया गया तो कौन सा बिल रहा होगा जिसमें उन्होंने यूज़ किया? तो इस बिल का नाम था Indian post office amendment bill. क्या हो जाएगा? Indian post office amendment bill के तहत president जिनका नाम था जैल सिंह के द्वारा 1986 में पॉकेट वीटो का पहली बार यूज़ किया गया था कि वो उन्होंने जो बिल लिया और वो अपनी पॉकेट में रख के ही भूल गए, उन पर कोई साइन वाइन नहीं। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएँ। Thank you.